नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। आज 22 जनवरी है। पूरे देश के लिए, पूरे भारतवर्ष के लिए आज का दिन काफी ऐतिहासिक माना जा रहा है। 500 वर्षों से सनातनियों ने जो सपना देखा था वह आज पूरा होते हुए नजर आ रहा है। इसको लेकर कई दिनों से अयोध्या में लगातार तैयारी हो रही थी। ram mandir के निर्माण कार्य जब से शुरू हुए थे तब से लेकर अभी तक सनातन धर्म में एक अलग सा उत्साह देखने को मिल रहा था। आज वो दिन आ चुका है जब श्री राम लला अपने टेंट से जाके और भव्य मंदिर में उनकी स्थापना होगी। यह स्थापना जो है प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, ये प्रधानमंत्री Narendra Modi के हाथों होने वाला है और इसको लेकर पूरे देश के साथ साथ प्रधानमंत्री भी काफी उत्सुक हैं। आपको बता दें कि आज सुबह सुबह ही प्राण प्रतिष्ठा के समारोह में देर न हो जाए, इसके वजह से प्रधानमंत्री Narendra Modi सुबह में ही अयोध्या पहुंच गए हैं। और ऐसे में जब उनका विमान अयोध्या में लैंड कर रहा था, उस दौरान Narendra Modi ने अपने मोबाइल फोन से अयोध्या की कई सारे तस्वीरें कैप्चर की, कई वीडियोस बनाए और उन्हें अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है। तो आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुंच गए हैं। पूरी तरह से अयोध्या को सजा दिया गया है। आज की अयोध्या की तस्वीरें जो सामने आ रही है, काफी भव्य सजावटें हुई हैं, लोगों का जमावड़ा जो है काफी ज्यादा हो गया है और लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। ऐसे में आज का दिन जो है वो वाकई पूरे सनातन धर्म और पूरे बिहार के साथ साथ पूरे भारत के लिए ऐतिहासिक दिन है। और आज सभी सनातनी लोग जो है, हालांकि आपको बता दें कि कई दिन पहले से Narendra Modi लोगों से अपील कर रहे थे कि अयोध्या में ज्यादा भीड़ न लगाएं, जिसके वजह से लोगों को परेशानी हो। तो आप जहां कहीं भी हैं वहां से राम की पूजा अर्चना करें, दीप जलाएं, मंदिरों की सफाई करें। और इसको लेकर बिहार में भी कई अभियान चलाए जा रहे थे। आपको बता दें कि जिन लोगों ने अयोध्या, जो लोग अयोध्या पहुंचे हैं, अयोध्या से कई सारी तस्वीरें साझा कर रहे हैं और वाकई आज अयोध्या की जो सजावटें हैं एकदम बहुत अच्छी है। वहीं अगर विपक्ष की बात करें तो लगातार विपक्ष के लोग हमलावर रहे हैं। ram mandir को लेकर तमाम तरीके की बयानबाजी चल रही थी। इस बीच आज एक और खबर है, राहुल गांधी कांग्रेस के नेता हैं और वह अयोध्या में मंदिर में भगवान के पूजा अर्चना के लिए पहुंचे थे, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड के द्वारा उन्हें अंदर नहीं प्रवेश करने दिया गया और ऐसे में वह काफी खफा हुए। वो कहे कि लोकतंत्र का यह हनन हो रहा है, हमें बीजेपी के द्वारा निमंत्रण पत्र भी भेजा गया था, अगर हम अयोध्या में हाथ जोड़ना चाहते हैं, पूजा अर्चना करना चाहते हैं तो आखिर हर्ज ही क्या है। तो आपको बता दें कि सनातन धर्म के लोग, जितने भी हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, आज काफी उत्साहित हैं और ऐसे में हर गली चौक चौराहे पे भगवा कलर के साथ साथ राम के बैनर पोस्टर लगाए गए हैं, तरह तरह के होर्डिंग्स लगाए गए हैं, जहां पे सनातन धर्म के जो भी मानने वाले लोग हैं अपनी खुशी व्यक्त कर रहे हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं। सुबह से हर गली मोहल्ले में अगरबत्ती की सुगंध जो है वो काफी वातावरण को खुशनुमा बना रही है। वहीं जय श्री राम के नारे लगातार गूंज रहे हैं। हालांकि अयोध्या से प्राण प्रतिष्ठा की जो भी तस्वीरें आएंगी आपके हमारे माध्यम से आपको शेयर किए जाएंगे। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। सनातन धर्म और अयोध्या में बने ram mandir nirman और आज प्राण प्रतिष्ठा को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके बताएं। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।